हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझते हुए हल करेंगे। यह पेपर जो आज हम हल करने वाले हैं वो UPPCL TG2 का ऑफिशियल पेपर है, अर्थात यह पिछली बार की परीक्षा में पूछा गया था। इस पेपर में पूछे गए सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ये आपके होने वाले सभी प्रकार के इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के एग्जामों में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूज किसके विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करता है? जिसका राइट आंसर है फ्यूज शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करता है। दोस्तों, फ्यूज एक सेफ्टी डिवाइस है जो विद्युत परिपथ में शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करता है। सेकेंड क्वेश्चन है, डीसी परिपथ अर्थात सर्किट में ऊर्जा किसके गुणनफल के बराबर होती है? जिसका राइट आंसर है डीसी परिपथ में ऊर्जा वोल्टेज और करंट के बराबर होती है। अगला प्रश्न है, सर्पण वलय अर्थात स्लिप रिंग प्रेरणी मोटर होती है, जिसका राइट आंसर है उच्च प्रवर्धन बलाघूर्ण। दोस्तों, स्लिप रिंग मोटर का प्रयोग ऐसे स्थानों पर किया जाता है जहां उच्च स्टार्टिंग टार्क की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न है, एक सार्वत्रिक मोटर की गति भार विशेषताएं किस मोटर के तहत परिवर्तित होती है? जिसका राइट आंसर है दृष्ट धारा श्रेणी मोटर। दोस्तों, सार्वत्रिक मोटर अर्थात यूनिवर्सल मोटर की गति भार विशेषताएं डीसी सीरीज मोटर की भांति परिवर्तित होती है। अगला प्रश्न है, जब मशीन की इनपुट एसी होती है और आउटपुट डीसी होती है तो मशीन कहलाती है, जिसका राइट आंसर है तो मशीन Rotary Converter कहलाती है। दोस्तों, Rotary Converter में एक एसी मोटर के साथ एक डीसी जनरेटर मैकेनिकली रूप से जुड़ा होता है। इसका प्रयोग हम सामान्यतः प्रयोगशालाओं में करते हैं। दोस्तों, Rotary Converter के विषय में पूरी जानकारी लेने के लिए हमारी ये वाली वीडियो जरूर देखें। इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीएस प्रणाली में आपात उपयोगी बैटरियां होती हैं, जिसका राइट आंसर है निकल कैडमियम। दोस्तों, यूपीएस में निकल कैडमियम या निकल आयरन बैटरियां लगाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, मोटर जिसमें series field winding shunt field winding के कारण उत्पन्न हुई फील्ड वाइंडिंग की सहायता के लिए जुड़ी होती है उसे क्या कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है कम्यूलेटिव कंपाउंड मोटर। दोस्तों, कम्यूलेटिव कंपाउंड मोटर में शंट फील्ड वाइंडिंग और सीरीज फील्ड वाइंडिंग दोनों ही एक खास तरीके से जुड़े होते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, पहला long shunt commutative compound motor और दूसरा short shunt commutative compound motor.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस डीसी मोटर में निम्न गतियों पर उच्च स्टार्टिंग टार्क होता है? जिसका राइट आंसर है डीसी सीरीज मोटर। दोस्तों, जितने भी डीसी मोटर होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा starting torque DC series motor का होता है। दोस्तों, यदि आप जानना चाहते हैं कि डीसी सीरीज मोटर कितने प्रकार का होता है तो हमारी ये वाली वीडियो जरूर देखें। इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अधिक की विद्युत धारा वाले बिजली के झटके से त्वचा जल जाएगी, जिसका राइट आंसर है 200 मिली एम्पियर। दोस्तों, ऐसे प्रश्नों में हमें ध्यान देना होता है कि दिए गए विकल्पों में जो सबसे ज़्यादा होता है वही हमारा सही आंसर होता है। अगला प्रश्न है, किसी डीसी जनरेटर में लैप वाइंडिंग को किन अनुप्रयोगों के लिए उपयोग किया जाता है? जिसका राइट आंसर है डीसी जनरेटर में लैप वाइंडिंग उच्च करंट तथा निम्न वोल्टेज के लिए उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा अर्थात एसी सर्किट में प्रेरणकीय प्रतिघात और आवृत्ति के बीच क्या संबंध है, अर्थात इंडक्टिव रिएक्टेंस और फ्रीक्वेंसी के बीच क्या संबंध है? दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा XL is equal to two phi F L. यहाँ पर एक्सएल इंडक्टिव रिएक्टेंस या फ्रीक्वेंसी और एल इंडक्टेंस को प्रदर्शित कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर में प्राथमिक व द्वितीयक पक्षों में निम्नलिखित में से क्या स्थिर रहता है? जिसका राइट आंसर है आवृत्ति। दोस्तों, हमारे ट्रांसफार्मर में दो वाइंडिंग होती है, प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग। इन दोनों में फ्रीक्वेंसी अर्थात आवृत्ति बराबर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैथोड किरण दोलनदर्शी अर्थात सीआरओ का हृदय होता है, जिसका राइट आंसर है कैथोड किरण नलिका सीआरटी। यहाँ पर सीआरओ का अर्थ होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप और सीआरटी कैथोड रे ट्यूब। अगला प्रश्न है, चालकता की इकाई है, जिसका राइट आंसर है महोस। दोस्तों, चालकता अर्थात कंडक्टेंस, इसकी इकाई साइमन होती है, इसे हम महोस के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी मापों के लिए अर्थात डीसी सप्लाई में करंट और वोल्टेज के मापों के लिए किस प्रकार के मापन उपकरण का प्रयोग किया जाता है? जिसका राइट आंसर है मूविंग कॉइल उपकरण अर्थात एमसी कॉइल वाले उपकरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक साइन तरंग के लिए आरएमएस का मान 100 एम्पियर है और इसके शीर्ष का मान क्या होगा? जिसका राइट आंसर है 141 एम्पियर। आरएमएस मान और उसके शीर्ष मान के बीच एक संबंध होता है, जैसा कि आप इस फार्मूले में देख सकते हैं। यहाँ पर I R M S is equal to point seven zero seven I max होता है। इस फार्मूले में हम अपने प्रश्न के वैल्यू को रख देंगे। यहाँ पर I R M S की जगह 100 एम्पियर और फिर 0.707 गुणे आई मैक्स होगा। दोस्तों, इस प्रश्न को हल करने पे हमें सही आंसर 141 एम्पियर प्राप्त हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ट्रांसमिशन की दक्षता निम्नलिखित में से किसके साथ बढ़ जाती है? जिसका राइट आंसर है जब वोल्टेज तथा पावर फैक्टर दोनों बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, एक अच्छी भूसंपर्कण प्रणाली अर्थात अर्थिंग में प्रतिरोध का मान क्या होगा? जिसका राइट आंसर है प्रतिरोध का मान 1 ओम से 3 ओम के बीच होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणीय प्रतिघात की इकाई क्या होगी? जिसका राइट आंसर है ओम। प्रेरणीय प्रतिघात अर्थात इंडक्टिव रिएक्टेंस का इकाई ओम होता है। इसके साथ ही साथ कैपेसिटिव रिएक्टेंस का भी इकाई ओम ही होता है। अगला प्रश्न है, एक पॉलीफेज इंडक्शन मोटर की गति हमेशा होनी चाहिए। जिसका राइट आंसर है एक पॉलीफेज इंडक्शन मोटर की गति हमेशा तुल्यकालिक गति अर्थात सिंक्रोनस गति से कम होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर आने वाली उच्च वोल्टेज की लहरों को मोड़ने के लिए पृथ्वी और लाइन के बीच लगा हुआ सर्ज डाइवर्टर किस रूप में जाना जाता है? बिजली रोधक, लाइटनिंग अरेस्टर। अगला प्रश्न है, बाह्य खेलों के लिए उपयोग होने वाला लैंप किस प्रकार का होता है? जिसका राइट आंसर है हाइलोजन लैंप होता है। अगला प्रश्न है, अधिकतम 200 वोल्ट की एसी का औसत मूल्य क्या होगा? जिसका राइट आंसर है 127.4 वोल्ट। दोस्तों, अधिकतम वोल्ट और औसत वोल्ट के बीच वैल्यू को ज्ञात करने के लिए हम इस फार्मूले का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर हम 200 में 0.637 का गुणा कर देंगे तो हमें एसी वोल्ट का औसत मान पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपकेंद्रों में विद्युत धारा परिणामित्र अर्थात करंट ट्रांसफार्मर का उपयोग का परास बढ़ाने के लिए किया जाता है। जिसका राइट आंसर है एमीटर का परास बढ़ाने के लिए हम करंट ट्रांसफार्मर का उपयोग करते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पॉलीफेज इंडक्शन मोटर उच्च प्रारंभिक टार्क और उच्च ओवरलोड क्षमता के साथ स्थिर गति होती है? जिसका राइट आंसर है डबल स्क्वायरल केज प्रकार का इंडक्शन मोटर। अगला प्रश्न है, थ्री फेज ट्रांसफार्मर में वाइंडिंग एक स्टार तरीके से जुड़ी होती है, हालांकि स्टार बिंदु निम्नलिखित में से किस विधि से ग्राउंड नहीं होती? जिसका राइट आंसर है इंटर स्टार कनेक्शन। दोस्तों, इंटर स्टार कनेक्शन वाले ट्रांसफार्मर का प्रयोग हम पर्वतीय क्षेत्रों में करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कनेक्शन का उपयोग सब स्टेशनों में वोल्टेज को स्टेप डाउन करने के लिए किया जाता है? जिसका राइट आंसर है star delta connection. Star delta connection का उपयोग हम वोल्टेज को स्टेप डाउन करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी मोटर की गति बैक विद्युत वाहक बल के साथ सीधे अनुपातिक और होती है। जिसका राइट आंसर है फ्लक्स के साथ व्युत्क्रमानुपाती। दोस्तों, सीरीज मोटर की गति बैक ईएमएफ के साथ सीधे अनुपातिक और फ्लक्स के साथ व्युत्क्रमानुपातिक होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिरोध बनाने के लिए एक आदर्श सामग्री है? जिसका राइट आंसर है कार्बन। कार्बन प्रतिरोध बनाने के लिए एक आदर्श सामग्री माना जाता है। अगला प्रश्न है, एसी सर्किट में पावर घटक निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है? जिसका राइट आंसर है एसी सर्किट में पावर घटक वोल्टेज और करंट के बीच के कोण का कोसाइन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लोरिनेटेड तरल पदार्थ संश्लेषित तरल पदार्थों के समान होती है और इसका उपयोग हम कहाँ करते हैं? जिसका राइट आंसर है इसका उपयोग हम ट्रांसफार्मर में करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी मोटर स्वयं शुरू होने वाली मोटर नहीं है और इसके रोटर को घुमाने के लिए एक प्राइम मूवर की आवश्यकता पड़ेगी? जिसका राइट आंसर है synchronous motor. Synchronous motor स्वयं स्टार्ट होने वाली मोटर नहीं है। अगला प्रश्न है, एक single phase power factor meter में दो स्थिर कॉइल कुंडली होते हैं जो लोड के साथ जुड़े होते हैं। जिसका राइट आंसर है ये लोड के साथ श्रृंखला में जुड़े होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मोटर का शक्ति गुणक अर्थात पावर फैक्टर अपेक्षाकृत अधिक होता है? जिसका राइट आंसर है संधारित चलित। दोस्तों, संधारित चलित अर्थात कैपेसिटर स्टार्ट मोटर का शक्ति गुणक अपेक्षाकृत अधिक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्टरनेटर को चलाने वाले प्राइम मूवर की गति वोल्टेज और निर्धारित करती है, जिसका राइट आंसर है अल्टरनेटर को चलाने वाले प्राइम मूवर की गति वोल्टेज और आउटपुट की आवृत्ति को निर्धारित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा घटकों में सुधार के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मोटर बिजली घरों और सब स्टेशनों में बस बार के समानांतर उपयोग की जाती है? जिसका राइट आंसर है सिंक्रोनस मोटर। अगला प्रश्न है, एक वाणिज्यिक ट्रांसफार्मर में धारा प्रवर्धन गुणांक अल्फा के मान का पारस होता है, जिसका राइट आंसर है पॉइंट नाइन से point nine nine. Next question है, चुंबक के अधिकतम आकर्षण बल की बिंदु को इसका कहा जाता है, जिसका राइट आंसर है अधिकतम बिंदु को चुंबकीय ध्रुव कहा जाता है। अगला प्रश्न है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? जिसका राइट आंसर है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाले उपकरण को सेल या बैटरी कहते हैं। अगला प्रश्न है, दृष्ट धारा मशीन का आर्मेचर किससे बना होता है? जिसका राइट आंसर है डीसी मशीन का आर्मेचर सिलिकॉन स्टील से बना होता है। अगला प्रश्न है, जीरो दशमलव एक ओम से लेकर एक मेगा ओम पारस के प्रतिरोधों को मापने के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है? जिसका राइट आंसर है व्हीटस्टोन सेतु विधि। अगला प्रश्न है, दृष्ट धारा मोटरों में अर्थात डीसी मोटरों में स्टार्टर किसके लिए आवश्यक है? जिसका राइट आंसर है स्टार्टर अतिरिक्त प्रवर्धन धारा से बचने के लिए आवश्यक होता है। अगला प्रश्न है, 50 हर्टेज 8 पोल तुल्यकालीन मोटर की गति कितनी होगी? जिसका राइट आंसर है 750 आरपीएम। दोस्तों, इस प्रश्न को दिए हुए फार्मूले से हम हल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 50 वोल्ट दृष्ट धारा स्रोत से एक 10 ओम प्रतिरोध जुड़ा हुआ है, प्रतिरोध के मध्य से प्रवाहित होने वाली धारा की गणना करें, जिसका राइट आंसर है 5 एम्पियर। दोस्तों, इस प्रश्न को हम दिए हुए फार्मूले से हल करेंगे। अगला प्रश्न है, दृष्ट धारा मशीन में दृक् परिवर्तक खंड अर्थात कम्यूटेटर से बने होते हैं, जिसका राइट आंसर है कठोर कर्षित तांबा अर्थात हार्ड ड्रॉन। अगला प्रश्न है, लैंप की दक्षता को किसमें व्यक्त किया जाता है? जिसका राइट आंसर है लैंप की दक्षता को ल्यूमेन प्रति वाट में व्यक्त किया जाता है।
अगला प्रश्न है, क्षारीय सेलों में एक इलेक्ट्रोलाइट के रूप में एक क्षार और होता है, जिसका राइट आंसर है क्षारीय सेलों में एक इलेक्ट्रोलाइट के रूप में क्षार और निकल आयरन या निकल कैडमियम प्लेट होती है। अगला प्रश्न है, एक पॉलीफेज इंडक्शन मोटर की गति हमेशा होगी, जिसका राइट आंसर है तुल्यकालिक गति अर्थात सिंक्रोनस गति से कम होगी। अगला प्रश्न है, दृष्ट धारा शंट जनित्र का मुख्य दोष क्या है, जिसका राइट आंसर है भार के साथ टर्मिनल वोल्टेज में काफी कमी आ जाती है। अगला प्रश्न है, प्रकाश की ऊर्जा को विद्युतीय ऊर्जा में परिवर्तन करने में सक्षम है, उसे हम किस रूप में जानते हैं, जिसका राइट आंसर है सोलर सेल। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कर दें और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Electrician Education को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाकर उसे ऑल पर कर दें ताकि हमारे द्वारा अपलोड की जाने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों, इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाएं और अपना व्हाट्सएप नंबर हमें जरूर कमेंट करें। हम इस वीडियो के पीडीएफ के साथ-साथ एग्जाम संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी भेजते रहेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।